हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel. दोस्तों आज आपको बताऊंगा कि आप मोबाइली पे कैसे बना सकते हैं बड़ी ही आसान तरीके से। ये भी एक एस टी सी पे की ही तरीके काम कर सकता है। इसमें भी आप mada pay कार्ड इशू करा सकते हैं। कैसे कराना है, कैसे बनाना है इसको आज इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा। काफ़ी सारे पे आ चुके हैं, फ्रेंडी पे, एस टी सी पे, मोबाइली पे। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि मोबाइली पे आप कैसे बना सकते हैं और क्या-क्या इसमें सर्विसेज हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं बगल में ये चीज़, ये सर्विस आप इससे ले सकते हैं। आप कई बिल भी इससे पे कर सकते हैं, अपना मोबाइल का रिचार्ज भी इससे कर सकते हैं। तो कैसे करना है वीडियो पे बने रहिए, चलिए को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से एक ये वाला ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में इस तरीके का कुछ इंटरफेस खुलेगा इसका। खुलने के बाद में आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। याद रहे मोबाइल नंबर वही आप डालिएगा जो आप अफसर से अफसर पे डाले हुए हैंगे, तो वही मोबाइल नंबर डालिएगा। आपको जीरो लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ फाइव से शुरू करिएगा, जीरो हटा दीजिएगा, जीरो मत लगाइएगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फिर आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद में फिर आपको नेशनल आईडी डालनी है, यानी कि अपना इकामा नंबर डाल देना है, नीचे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। तो चलिए मैं इकामा नंबर डाल देता हूँ यहाँ पे। यहाँ से आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए सन आपको यहाँ जैसे साइड में सन लिखा होगा, यहाँ पे इस पर एक बार क्लिक करेंगे तो महीना आ जाएगा। उसके बाद दोबारा क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सन आ जाएगा। इसको आप स्क्रॉल करके ऐसे साइड में निकाल सकते हैं बड़ी आसानी से। ये आ गया है महीना, ये आ गया है दिन। उस करने के बाद में फिर आपको नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट, फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके मोबाइल नंबर जो आपने डाला है उस पर मोबाइल नंबर जो डाला है उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको इसमें डालना है। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में नफ़ात का ये ऐप खुल जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा आपको ऊपर जाना आएगा, यहाँ पे प्लस वाला निशान देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका इकामा नंबर और नीचे अफसर का पासवर्ड आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे इकामा नंबर डाल देना है, फिर अफसर का पासवर्ड डाल देना है। करने के बाद उस पर फिर एक ओटीपी आएगा अफसर से, तो वो ओटीपी आपको इस पर डाल देना है।
चार अंक का ओटीपी होगा, वो आपको यहाँ डाल देना है। डालने के बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी ईमेल एड्रेस डाल देना आएगा। तो चलिए ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ मैं। जीमेल डालने के बाद उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट डालने के बाद में यहाँ आपको आपको नेशनल एड्रेस भरना है। यहाँ पे आपको बिल्डिंग नंबर डाल देना आएगा। चार अंकों का बिल्डिंग नंबर हैगा, वो आपको डालना होगा जो आपके नेशनल एड्रेस में होगा। यहाँ पे आपको अपना स्ट्रीट डाल देना हैगा। आप देखिएगा, आप बाहर निकलिएगा तो जहाँ भी आप जाते हैंगे आते हैंगे वहाँ पे आपको नीले कलर का बोर्ड मिलेगा। वहाँ पे आपको एक स्ट्रीट लिखा होगा, वही स्ट्रीट आपको यहाँ पे डाल देना हैगा। इंटर स्ट्रीट नंबर, नीचे से आप एरिया सेलेक्ट कर लीजिएगा, जद्दा, रियाद, दम्माम, जहाँ से आप हों। उसके बाद ओके कर दीजिएगा। ओके करने के बाद में यहाँ पे नीचे आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद में फिर आपको अपना पासवर्ड बनाना आएगा। मोबाइली पे का छः अंक का पासवर्ड होगा। छः अंक आप पासवर्ड कोई भी रख सकते हैं। दोबारा से आपको वही कंफर्म करना है। डालने के बाद में उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ जाना आएगा। उसके बाद ये पूछ रहेगा सेलेक्ट इनकम रेंज, तो आपकी इनकम कितनी है। तो यहाँ से आप, मैं आपको सजेस्ट करूँगा सेकंड नंबर पे आप कर दीजिएगा, या आपकी ज़्यादा हो तो पाँच हज़ार से दस हज़ार भी कर सकते हैं। तो मैं इस पर कर देता हूँ। उसके बाद पूछ रहा है आपका सोर्स क्या है इनकम का, तो मैं सैलरी पे क्लिक कर दूँगा। उसके बाद ये पूछ रहा है सेलेक्ट एम्प्लॉय, एम्प्लॉयमेंट में काम करते हैं तो मैं प्राइवेट सेक्टर में क्लिक कर दूँगा। उसके बाद ये पूछ रहा है सेलेक्ट प्राइवेट सुपरवाइजर एम्प्लॉयर, तो मैं एम्प्लॉयर में काम सेलेक्ट कर दूँगा। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे मेरा सक्सेसफुली हो गया है प्रोफाइल। उसके बाद यहाँ से मेरे को सिंपली बैक आ जाना है। उसके बाद में मेरे को यही, उसके बाद आप यहाँ आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद में आपको अपना वही मोबाइल नंबर डाल देना है जो मोबाइल नंबर आपने डाला था।
वो डालने के बाद में आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद में आपको जो जो पासवर्ड बनाया था छः अंकों का, वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डाल देना है। यहाँ से आपको साइन इन पे हो जाना है। जैसा कि देख सकते हैं ये मेरा बन गया है। अभी मेरे में जीरो बैलेंस हैगा। यहाँ से मैं अपना क्रेडिट कार्ड भी मंगवा सकता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं आपको गेट योर कार्ड नाउ, यहाँ से मैं अपना कार्ड भी मंगवा सकता हूँ। मेरा ये बन चुका हैगा। इसी तरीके आप भी बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बगैर सब्सक्राइब करे मत जाइएगा, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है।